हेलो दोस्तो आप सबका फिर से स्वागत है टुटन कांपिटर गाइड एडुकेशन और नहींज चनल पर दोस्तो मैं जहर चतिवी स्पास आपके लिए फिर एक नया वीडियो लेकर आया हूँ करेंगे तो इस तरह का अगर आपके मन में विचार है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए आपको जरूर फाइदा होगा तो एक चोटा सा ट्रिक है एक चोटा सा गिफ्ट है अब सभी के लिए अगर पसंद आता है तो प्लीस कमेट पर जरूर लिखेगा तो चलिए कौन सा कौन सा का पॉलीसी चल रहा है लेकिन हमने यहां पर पोलिसी टाम कुछ इस तरह से होता है तो इस rush Azab nost, सब्सक्रांकी है और इस आपने हिसाब से अपर बना सकते हैं और इसके बाद में यहां पर आ राव जैसे कि मीटिमाम सामेश्यूर्ण और उसके बाद में आ रहा है policy type, policy type जैसे कि बहुत सारा policy type होता है, लेकिन मैंने यहाँ पर दो ही type यहाँ पर maintain किये हैं, एक है enrollment, दूसरा है money back, तो इस तरह से आप policy type जो है, उसको आप इस column पर explain कर सकते हैं, तो हाला कि मैं पहले आपको demo दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर हम available हो गया आपका LIC policy का, अब जैसे customer के पास जब आप जाते है, customer के पास जाने का बाद, जैसे कि अगर customer का requirement होता है, कि उनको one leg का policy खरीजना है, या तो 50,000 का या two legs का या five legs का policy खरीजना है, तो आप यहाँ से क्या चूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ से amount चूज़ कर सकते हैं माल लिजे मुझे 2,000,000 का policy खरीजना है, तो आप यहाँ से 2,000,000 सामेश यूड आप यहाँ से सिलेक कर सकते हैं, उसके बाद में go enrollment policy खरीजना है, तो आप यहाँ से enrollment चूज़ कर सकते हैं, criteria पर और उसके बाद में R.I.Policy time, मतलब कितने साल के लिए वो enrollment policy रखेगा, तो आप यहाँ से choose कर सकते हैं, 14 years, 20 years, 25 years, तो जब भी आप इस तरह का customer से आप request ले लेंगे, उसके बाद में आप database में जब check करेंगे, तो आप यहाँ पर जेखेंगे, उस criteria के हिसाब से, अगर कोई भी policy match होता है, तो यहाँ पर identify हो जाएगा, तो जैसे कि यहाँ पर अभी 2, दो लाग का एंडरोमेन policy, policy term 20 years का कोई भी policy match नहीं हो रहा है, इसलिए कुछ भी यहाँ पर identify नहीं हुआ है, लेकिन अगर हम यहाँ पर change कर जेते हैं, 14 years कर जेते हैं, तो आप यहाँ पर देखेंगे, जो यहाँ पर दो policy निकल के आ चुका है, दोनों का ही policy term है 14, और minimum sum issued है अब details भी आप यहाँ पर डाल सेकते हैं, लेकिन इस तरह से आपका policy जो है वो निकल के सामने आ जाएगा, जब भी customer का जो requirement है, वो match होता है, अब माली जी यहाँ पर environment के जगा में हमने अगर मानिवेक चूस करते हैं, तो मानिवेक का यह जो time है, मतलब 2 legs का 14 years के लिए यहा यहाँ पर match नहीं हो रहा है, लेकिन अगर हम यहाँ पर चूस कर देते हैं 16 years का, तो आप यहाँ पर देखेंगे, नीचे पर एक मानिवेक policy जो है, वो select होके सामने आ रहा है, जो यहाँ पर आपका policy name accurate आ जाएगा, तो अभी तो फिलाल हमने डेमो के लिए हैं, आपे policy 1, 2, तो 3, 4 maintain किया है, तो policy name यहाँ पर आ जाएगा, टाम जो है 16 years का, टूलेक्स आ गया, सामे स्योड और यहाँ पर आ रहा है policy type क्या है, मानिवेक, तो दोस्तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, identify कर सकते हैं, अपने policy को, अपने match करा सकते हैं, अपने criteria की हिसाब से, और customer की criteria की ह तो दोस्तो एक छोटा सा tip है, अगर आपको वीडियो पसंद आता है, comment पर जरूर लिखेगा, अगर 100 comments मेरे इस वीडियो पर आ जाता है, तो next tip बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही आपके लिए फायदा मन्थ होगा, और LIC के बारे में, LIC policy के बारे में, या requirements किस तरह का table आप maintain करना चाहते हैं, तो उसके बारे में भी अगर आप लिखना चाहते हैं, या information मुझे देना चाहते हैं, तो आप comment पर लिख सकते हैं, या तो मेरे email पर भी send कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं, इसको आपको करना किस तरह से हैं, तो इसके लिए दोस्तो तो मैंने यहां पे और एक sheet यहां पर रखे है same to same इसकी Лिए दोस्तों आपको क्या करना है आपको table जो है उसको select कर लेना है looking आपको जाना है home tap पे और home tap पे आने का बास दोस्तों आपको यहां पर आना है conditional formatting conditional formatting पे आपको करना है click और इहां से आपको ले लेना है। न्यू रूल जब आप न्यू रूल पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँपे दिखेंगेाb तो दोस्तों इहां से आपको चुछ करना है use a formula वाला option, तो formula क्या लिखना है पे हम formula use करेंगे आन्ड का क्योंकि यहां पे and क्यों लिखना है, क्योंकि मेरा जो यहां पे criteria है, वो criteria क्या होगा, वो criteria होगा, minimum annual ierte mechanical policy type and policy term, एक यह तीनों ही criteria अगर मेंच होता है, तब एक भी वो the formatting करें, मतंब वो underline करेm policy को, तो इसके लिए आपको यहांपे क्या लिखना है, formula formula लिखना है end का और उसके बाद में आपको देना है bracket अब यहां पर आपको क्या करना है आपको चूज करना है आपका जो पहला जो criteria है वो क्या है? Sam Assured का तो Sam Assured का जो column है वो कहाँ पर है? जैसे कि Sam Assured minimum Sam Assured का column जो है वो है D column तो D column का जो heading है वहाँ पर आपको click कर देना है जब भी आप वहाँ पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे D का जो reference है वो automatically यहाँ पर आ जाएगा $D, $2 मतलब absolute reference यहाँ पर आ जाएगा तो अभी आपको क्या करना है column को freeze करना है और row को ऐसी छोड़ना है क्योंकि row wise वो search करता जाएगा तो इसके लिए आपको क्या करना है press करना है F4 दो बार तो आप यहाँ पर देखेंगे D पर freeze हो गया और row जो है वहाँ पर freeze नहीं हुआ उसके बाद में आपको देना है equals to और equals to देने का बाद मतलब D2 में वो क्या match कराएगा तो D2 में match कराएगा Sam Institute का यहाँ पर जो value रहेगा मतलब यहाँ पर जो selection क्या हुआ रहेगा वो ही यहाँ पर आएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं G3 जो की automatically यहाँ पर आ चुका है इसी तरह से आपको फिर से काउमा देना है So दोस्तों उसके बाद में आपको देखना है जो second criteria Second criteria क्या है Second criteria है policy type तो policy type अभी आपको ढूनना है कहाँ पर है policy type Policy type यहाँ पर है तो आपको चूस करना है policy type Cell reference और यहाँ पर प्रेस करना है दो बार F4 और आप देख सकते हैं E column जो है वो freeze हो चुका है और उसके बाद में आपको देना है equals to और उसके बाद में देना है policy type में वो क्या match कराएगा policy type में वो match कराएगा मानिवेक मतलब यहाँ पर जो भी content आए उसके साथ में उस table में से वो match कराएगा और उसके बाद में देना है again कॉमा क्योंकि मेरी third criteria अभी तक भागी है तो third criteria क्या है policy term अब फिर से बापस जाना है आपको table पे आप देख सकते हैं policy term कहाँ पे है c पे है तो आपको यहाँ policy term पे click करना है policy term पे click करने का बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं dollar c dollar 2 यहाँ पे आ गया है तो फिर से बापस आपको दो बार f4 प्रेस करना है अब हो गया c lock और उसके बाद में equals to देना है फिर से criteria पे आना है criteria पे आने का बाद आपको यहाँ से choose कर लेना है policy term तो policy term का जो cell reference है वहाँ पे आपको click करना है तो आप यहाँ पे देख सकते है policy term यहाँ पे आ चुका है तो इस तरह से formula जो है वो तयार हो चुका है अभी आपको क्या करना है bracket को close करना है और format पे जाना है format पे जाने का बाद जैसे कि हमने यहाँ पे use किये है fill color तो fill color पे आपको click करना है और यहाँ से कोई भी color आप ले सकते है जैसे red red लेने का बाद उसके बाद में आपको जाना है font पे और यहाँ से आपको चूज करना है bold और यहाँ से कोई भी color आप दे सकते है कोई भी color combination आप बना सकते है तो red and yellow का combination हम ने रखे हैं उसके बाद मैं आपको देना है ओके और फिर से बापस ओके तो आप यहां पर देखेंगे जो आपका जो magic trick है वो यहां पर तयार हो चुका है अब जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं मानिवेक one leg का कहां पर है जैसे 14 years में भी नहीं है 16 years में भी policy जो है LIC policy जो है उस LIC policy का table आप excel sheet में बना सकते हैं और customer के requirement के अनुसार मतलब customer के criteria के अनुसार आप उस policy को identify भी कर सकते हैं और उसके बाद में customer को convince भी कर सकते हैं उमिद्य दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आये हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक बटन पर क्लिक जरूर कर जाएगा तो दोस्तों इस तरह का एक simple trick आप यूज करके आप अपने customer को convince कर सकते हैं और एक बहतरीन presentation आप customer को दिखा के आप उसको impress भी कर सकते हैं तो best of luck for your carrier और अगर आप further वीडियो इसी की ऊपर देखना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट पर जरूर लिखेगा प्लीज एलाइसी सेशन कंटिन्यूड अगर 100 कमेंट मुझे इस वीडियो पर मिल जाता है तो मैं इस तरह का वीडियो में यहां पर एक्स वीडियो के साथ बाई बाई